हेलो बच्चों, मैं प्रिया राठौर और आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास नाइन्थ का L four, जो कि हमारा चैप्टर चल रहा है ऊतक या टिश्यू का, और चैप्टर नंबर है सिक्स। तो क्या पढ़ने वाले हैं आज हम देखते हैं। जैसा कि आपको पता है हमें इस चैप्टर में ऊतक, ऊतक के प्रकार, पादप ऊतक और जंतु ऊतक पढ़ने हैं। आज हम जो शुरू करने वाले हैं वो करने वाले हैं स्थूलकोण उत्तक से। अब ये कहाँ से आ गया तो उसके लिए आपको पिछला लेक्चर अटेंड करना पड़ेगा। फिर से मैं एक बार थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ कि हमने साधारण उत्तक शुरू किए थे। साधारण उत्तक में हमने पहला उत्तक जो पढ़ा था वो पढ़ा था मृदूतक, और मृदूतक यानी कि पैरेन्काइमा, उसके बारे में हमने पढ़ा था। साधारण उत्तक में हमने तीन उत्तक देखे थे, एक था मृदूतक, दूसरा था स्थूलकोण उत्तक और तीसरा था जो स्क्लेरेन्काइमा यानी दृढ़ उत्तक था। तो आज हम पढ़ने वाले हैं स्थूलकोण उत्तक। अब आप पूछेंगे कि ये स्थूलकोण उत्तक क्या होता है, तो स्थूलकोण उत्तक जो है वो कहाँ से आया है, इसके लिए आपको पिछला जो लेक्चर है वो देखना पड़ेगा। हमने बात की थी, शुरुआत की थी स्थायी उत्तक की। स्थायी उत्तक में हमने तीन तरह के पढ़े थे, एक साधारण उत्तक यानी सिंपल टिश्यू, उसके बाद जटिल यानी कॉम्प्लेक्स, और तीसरे थे विशिष्ट वाले। साधारण उत्तक हमने शुरू किया था और साधारण उत्तक में हमने फिर उसके प्रकार बताए थे। एक था मृदूतक, दूसरा था स्थूलकोण उत्तक और तीसरा था विशिष्ट उत्तक, तो सॉरी तीसरा था दृढ़ उत्तक। तो आज हम जो है वो फर्स्ट वाला तो पढ़ चुके हैं मृदूतक लास्ट वाले लेक्चर में। आज जो शुरू करने वाले हैं हम सेकंड वाला जो शुरू करने वाले हैं स्थूलकोण उत्तक शुरू करने वाले हैं, जिसको हम कॉलेनकाइमा भी कहते हैं। क्या है कॉलेनकाइमा? ये भी जनरली सिंपल टिश्यू है, मतलब इसकी कोशिकाएं सिंपल है, लेकिन थोड़ा सा मृदूतक से चेंज है। इसके नाम से आपको लग रहा होगा स्थूल कोण उत्तक। स्थूल का मतलब जमा हुआ, कोण का मतलब एंगल, मतलब एंगल पे कुछ जमा हुआ है, इसीलिए इसको क्या कह रहे हैं, स्थूल कोण उत्तक या कॉलेनकाइमा कह रहे हैं। पढ़ते हैं अभी क्या है। कोशिकाएं जीवित व पतली भित्ति की होती हैं। क्या स्पेशलिटी है इसकी कि इसकी जो कोशिकाएं हैं वो कैसी है, जीवित है, निर्जीव नहीं है, ठीक है, और पतली भित्ति की है। मृदु ऊतक की तुलना में लंबी, सिरे पर गोल या नुकीली तथा आकार में गोल व बहुभुजीय होती है, ठीक है। या तो कैसी होगी, लंबी, इस तरह से गोल भी हो सकती है या फिर बहुभुजी भी हो सकती है, ठीक है। अंतरकोशिकीय स्थान प्राय अनुपस्थित है। मृदूतक में हमने पढ़ा था या तो होते ही नहीं है और होंगे तो भी कम होंगे, यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही है, अनुपस्थिति है।
इन स्थानों पर कोशिकाओं के कोनों पर कोशिका भित्ति के ऊपर पेक्टिन, ये याद रखेंगे, पेक्टिन और सेल्यूलोज का जमाव होने से कोशिका भित्ति कोनों पर मोटी व दृढ़ होती है। ये आ गई स्पेशलिटी जो इसके नाम से क्लियर है। क्या कि मान लो कोई सी भी शेप की हमारे पास कोलेनकाइमा है या हरे जो है स्थूलकोण उत्तक है, इसके क्या होगा, कोशिका है मतलब इसमें पादप कोशिका की ही बातें कर रहे हैं हम, क्योंकि ये चैप्टर अभी हमने जो उत्तक शुरू किए हैं वो पादपों के बारे में किए हैं। तो बाहर क्या है इसके, कोशिका भित्ति है, अंदर क्या होगी, कोशिका झिल्ली होगी। अब ये कह रहा है कि इसकी कोशिकाओं के कोनों पर, क्योंकि जो कि मैं इसके मीनिंग में बता चुकी हूँ, यहाँ पे कोनों कोनों पर जहाँ पे एंगल बनता है, एंगल क्या होता है भाई, कोण, जहाँ पे दो भुजाएं मिलती है। तो देखो इसकी दो भुजाएं जहाँ पे मिल रही है, अगर हम इसकी बात करें और इसकी भी करेंगे तो देखो यहाँ पे दो चीजें मिल रही है तो ये एंगल हो गया। हालांकि हम गोले में एंगल नहीं बता सकते, हाँ, और एग्जैक्टली ये गोले होती भी नहीं है, कुछ ऐसी होती है, तो एंगल कहीं ना कहीं मिल जाता है। तो क्या है, अगर इसके एंगल पर पेक्टिन या सेल्यूलोज का जमाव हो जाता है कोशिका भित्ति के, ठीक है, इस तरह से, जिसके कारण ये थोड़ी सी मृदूतक से अलग दिखने लग जाती है और इसीलिए इनको स्थूल कोणोत्तक कहते हैं। अब ये जो कोशिका का जमाव है ये तीन तरीके से हो सकता है। कैसे, एक तो ये वाला जहां पे कोनों पे क्या हो जाए, कोशिका भित्ति के कोनों पे पेक्टिन का जमा हो गया हो जाए। दूसरा अगर हम इसकी बात कर लेते हैं कि जैसे गोला है, मैंने कहा गोले में तो कोन होता नहीं है, इस कंडीशन में क्या होता है, पूरे की पूरी लेयर जमा हो जाती है। जैसे ये यहाँ पे पेक्टिन जमा हो गया यहाँ पे ऐसे, तो इस वाले को तो कोणीय स्थूलोत्तक कह देंगे क्योंकि ये कोण पे जमा है। ये देखो एक परत के रूप में है, तो इसको लैमिनर भी कहते हैं या परतीय, परतीय जमाव भी कहते हैं। इसको कोणीय जमाव, इसको परतीय जमाव कहते हैं। साथ में किसी किसी में क्या होता है, कोण कोण पे नहीं होके बीच में जो गुहा है, मतलब ये जो जगह है कोशिका के, उसके बीच में जमाव हो जाए। जैसे इस इन दोनों में से किसी को भी ले लो, यहाँ पे ये देखो अगर ऐसा जमा हो जाए तो इसको बोलते हैं गुहीय जमाव, या इंग्लिश में इनको क्या बोलेंगे, इसको तो बोलते हैं एंगुलर डिपोजिशन, इसको बोलेंगे लैमिनर या लैमिलर, और इसको बोलेंगे ल्यूमेन।
ल्यूमेन का मतलब होता है गुहा। ठीक है, ये बात समझ में आई कि किन तीन तरीकों से जमाव हो सकता है। अब बात कर लेते हैं दृढ़ उत्तक की, जो कि तीसरा वाला साधारण उत्तक का तीसरा है, वो है दृढ़ उत्तक, जिसको क्या कहते हैं, स्क्लेरेन्काइमा भी कहते हैं। देख लो इसको, ये एनसीईआरटी में आपको ऐसा डायग्राम दिया हुआ है स्क्लेरेन्काइमा का, और वही खिचड़ी बनी हुई है अंदर, जिसको अभी हम अलग अलग करेंगे। तो ये देखो दो तरह से फोटोग्राफ दिया हुआ है। एक फोटोग्राफ तो अनुप्रस्थ दिया हुआ है, मतलब अगर ये तना है और उसको ऐसे काटेंगे, ट्रांसवर्स सेक्शन काटेंगे, तो ये ऐसा दिख रहा है। ये बहुत सारी कोशिकाएं स्क्लेरेन्काइमेटस यानी दृढ़ उत्तक कोशिकाएं। लेकिन अगर आप तने को ऐसे काटो, लंबा ये तना है, इसको ऐसे काटो और फिर सामने से देखोगे तो आपको लंबी लंबी दिखेगी, क्योंकि ये गोल नहीं होती। कैसी होती है, नलिकाकार नुकीली लंबी होती है। पढ़ लेते हैं अब इनके बारे में। दृढ़ोत्तक यानी स्क्लेरेन्काइमा, इसकी कोशिकाएं मृत होती है। इस बात को नोटिस कर लें। अभी तक जो हमने दो कोशिकाएं पढ़ी थी यानी कि मृदूतक और स्थूलकोण उत्तक, वो जीवित कोशिकाएं थी। ठीक है, कोशिका भित्ति लिग्निन युक्त होती है यानी लिग्निफाइड होती है। देखो वहां पे जो कोलेनकाइमा था वहां पे कोने पर या परत के रूप में क्या जमा हो रहा था, पेक्टिन या सेलुलोज जमा हो रहा था। इनकी कोशिकाओं की गुहा में, इसमें कोई पर्टिकुलर नहीं है कि कोने पे होगा या कहाँ होगा, इनमें क्या होता है, कोशिका के चारों ओर, जैसे मान लो ये लंबी वाली बना लेते हैं कि अगर हमने ये ली है स्क्लेरेन्काइमा यानी कि दृढ़ उत्तक लिया है, तो दृढ़ उत्तक के चारों ओर क्या जमा हो जाएगा, पेक्टिन जमा हो जाएगा ऐसे, और बीच में भी हो सकता है ऐसे पेक्टिन जमा हो जाता है, जिसकी वजह से ये मृत हो जाती है, क्योंकि इनमें फिर क्या कोशिका द्रव्य वगैरह जो है पूरी, देखो कोशिका के अंदर ही पेक्टिन जो लिग्निफाइड हो गई है, लिग्निन जमा हो गया है। ठीक है, लिग्निन जमा हो गया है इसके अंदर, तो लिग्निन जमा होने की वजह से क्या हो जाती है, इसका कोशिका द्रव्य जो है वो पूरा के पूरा मृत हो जाता है, चलन वलन सब कुछ बंद हो जाता है कोशिका द्रव्य में, तो वो मृत हो जाती है। भित्तियों पर लिग्निन के विभिन्न स्थूल व साधारण गर्त होते हैं। यह इस बात पे मैं आ रही थी कि मैंने यहाँ पे जो डायग्राम बनाया था अभी, ये देखो यहाँ पे मैंने सिर्फ लाइंस बनाई है, बीच बीच में जगह छोड़ दी है। ये जगह इसलिए छोड़ी है क्योंकि इनकी जो ये लिग्निन की पट्टियां हैं, मतलब जो लिग्निन की पट्टियां बनी हुई है उसके बीच बीच में कहीं कहीं जगह बच जाती है, जिसको हम बोलते हैं गर्त या रंध्र। ठीक है, जैसे यहाँ पे देखो आपको बीच बीच में कहीं गैप्स दिख रहे होंगे, एक ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, ऐसे उधर साइड भी है, है ना। ये गैप्स जो है यही क्या है, गर्त है। और ये तो इसकी संकीर्ण ल्यूमेन, ल्यूमेन का मतलब ये गुहा है। और देखो ये पिंक पिंक जो आपको चारों तरफ दिख रहा है ये लिमित मोटी भित्ति है, यानी कि जो लिग्निन की मोटी भित्ति जमी हुई है। ठीक है, ये एनसीईआरटी का डायग्राम है, इसलिए यहाँ पे लिमित लिखा हुआ है, इसको आप सही कर लें, ये लिग्निन है।
ठीक है, लिग्निन की मोटी परत जो है वो जमी हुई है। बुक में भी इसको करेक्ट कर लें। उसके बाद देखो अगर हमको अनुप्रस्थ रूप से देख रहे हैं तब भी देखो बीच में ये ल्यूमेन दिख रही है और यहाँ पे आपको छोटे छोटे गैप्स दिख रहे होंगे, इधर इधर कैसे बनाई हुई है देखो, ये ऐसे बनाई हुई है, ये कोशिका एक, फिर ये, फिर बीच में जगह, फिर ये। अब इसमें लिग्निन का जमाव बता दो, ये जमाव बता देते हैं, दोनों साइड बता रही हूँ मैं। अब ये खाली जगह बच गई ना, ये वाली, ये देखो ऐसे बताई हुई है ये, इनको हम कह रहे हैं गर्त। ठीक है, चलिए, यह ऊतक तने में कहाँ कहाँ पाया जाता है? तने में सहवन बंडल यानी कि वस्कुलर सिस्टम में। सहवन बंडल किसको कहते हैं? वस्कुलर टिश्यू, जिसके बारे में हम जटिल ऊतकों में पढ़ेंगे, जाइलम फ्लोएम जिसके नाम तो मैं आपको बता चुकी हूँ, वहां पे पाया जाएगा। के समीप पत्तों की शिराओं में, इसीलिए आपने देखा होगा पत्तियां होती हैं, पत्तियों की शिराएं मतलब वो जो वेन्स होती हैं पत्तियों में, वो नॉर्मल पत्ती से हार्ड होती है, क्योंकि उसमें क्या होता है, दृढ़ उत्तक, दृढ़ में है ये ठोस रहता है, मतलब इसमें लिग्निन का जमाव है तो इसकी कोशिकाएं थोड़ी कठोर हो जाती है। देखो दृढ़ का मतलब नाम से लग रहा होगा कठोर, स्क्लेरन का मतलब होता है स्टोन लाइक, ठीक है, इंग्लिश में जो स्क्लेरन काइमा वर्ड बोल रहे हैं उसका मतलब होता है तो ये कठोर होती है, ठोस होती है, स्टोन जैसी होती है, इसलिए जहां पे भी ये रहेंगी वहां पे ऐसा कठोरपन लेके आएंगे। तो ये वेन्स में होती है, तने में भी होती है, पत्ती के कंपैरिजन में आप देखो तना कठोर होता है। सहवन बंडल में होती है। तने का अगर आप बीच वाला भाग देखोगे, कोई भी स्टेम लेके आओ कोई भी, और अगर आप बाहर से दबाओगे तो दब जाएगा, अंदर वाला भाग उसका थोड़ा सा टाइट टाइट होता है, वो इसीलिए होता है क्योंकि दृढ़ोत्तक उसके अंदर प्रेजेंट होता है। ठीक है, शिराओं में तथा फलों और बीजों के कठोर छिलकों में उपस्थित रहते हैं। जो भी फल है, जैसे आप जाम फल खा रहे हैं, मैंगो खा रहे हैं, उनके फल भी नॉर्मल अंदर जो फ्रूट है, जो पल्प है, उससे कठोर रहते हैं, क्योंकि उनमें भी क्या होता है, दृढ़ उत्तक होता है। इसके एक स्पेशल चीज आने वाली है नीचे, अभी मैं बताऊंगी आपको। यांत्रिक सहायता प्रदान करता है। क्या काम है इसका, फंक्शन क्या है भाई, जरूरी क्यों है ये? मृदूतक तो हमने बोल दिया खाने को संयोजित करने के लिए, संचय करने के काम में आता है। इसका क्या काम है? यांत्रिक सहायता प्रदान करता है एक तो, मतलब मजबूती प्रदान करता है, नहीं तो अगर सॉफ्ट होगा प्लांट तो वो हवा आएगी तो ऐसे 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 मुड़ जाएगा, तो उसको कठोरता प्रदान करने के लिए कुछ स्ट्रॉन्ग सेल्स चाहिएंगे ना, कोशिकाएं, वो कौन सी है? दृढ़ कोशिकाएं। ठीक है, इसके फलस्वरूप पादप कई प्रकार के दबाव, यानी कि हवा आ रही है उस पर कोई प्रेशर पड़ रहा है, खिंचाव, संपीड़न यानी कुछ दब रहा है, हवा से हवा चलेगी तो भाई खींचेगा भी, दबेगा भी, ऐसे ऐसे झूलेगा भी, तो वो सारी चीजें। आकुंचन, आकुंचन का मतलब लचीलापन, जैसे अगर मान लो तना बिल्कुल ऐसा है तो जैसे हवा आएगी तो ऐसे गिर जाएगा, अगर लचीलापन होगा उसमें तो वो थोड़ा सा ऐसे ऐसे करके वापस अपनी पोजीशन में आ जाएगा, ठीक है, उसको बोलते हैं आकुंचन यानी फ्लेक्शन। इत्यादि को सहन करने सहने का सामर्थ्य इन्हीं से प्राप्त होता है, ठीक है। यानी ये क्या काम करती है, दृढ़ ऊतक कोशिकाएं जो हैं वो यांत्रिक सहायता प्रदान करती है, पौधे को, प्लांट को खड़ा रखने में मदद करती है, ठीक है। और लिग्निन विग्निन जो इसमें जमा हो रहा है ना, उसको हम बाद में काम, आर्थिक महत्व भी है, ये जो लिग्निन जमा होता है इसको हम बाद में निकाल के उसी से कुछ चीज़ें बनाते हैं, जैसे रबर, लेटेक्स, ऐसी चीज़ें भी बनाते हैं, ठीक है। पर हमारे आर्थिक महत्व की बात नहीं की है इसने, पौधे में क्या फायदेमंद है उसकी बात की है। आओ, मरुद्भिद पादपों में इन कोशिकाओं की बहुलता होती है, ठीक है, इस बात को भी ध्यान रखें। क्यों? क्योंकि मरुस्थल में वही बहुत हार्श एरिया है, बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है, हवाएं चलती हैं, आंधियाँ चल रही है, मिट्टी चल रही है, तो ऐसे में उस प्लांट को बहुत ज़्यादा हीट से, धूप की से बचाने के लिए ये कोशिकाएं मदद करती हैं। इसीलिए इनको मृदुत्पादों को अगर आप देखोगे डेजर्ट वाले एरिया, जिसको हम जीरोफिटिक प्लांट भी कहते हैं, उनमें क्या होता है, इनकी ज़्यादा संख्या होगी। जो मेन बात जो मैं कह रही थी, जिसको हम कहते हैं ब्रेकिलेरिट्स, क्या है ये ब्रेकिलेरिट्स? अभी हमने बोला कि दृढ़ उत्तक कोशिकाएं जो हैं वो क्या होती है, हार्ड होती है, और उसका मीनिंग भी समझा कि वो कैसी होती है, स्टोन लाइक होती है, यानी कि कंकड़ जैसी होती है। नाशपाती खाया है आपने ऐसा कुछ? जब हम नाशपाती को काटते हैं और खाते हैं तो कई लोगों को नाशपाती पसंद नहीं होता है क्योंकि उसका छिलका बहुत हार्ड होता है, और जो खाते हैं तो किरकिर सा आपको लगता है, ऐसा ऐसा लगता होगा, लगता है या नहीं लगता है, किरकिर आती है, है ना। ये किरकिर जो कचर कचर की आवाज आती है, एप्पल में भी आती है, थोड़ी थोड़ी एप्पल में भी आती है। साथ में आप ये जो कठोर छिलके वाले जो देखते हैं, जैसे कि आप देखो नारियल है, जैसे नारियल का जो कठोर वाला पार्ट होता है, जो लकड़ी जैसा होता है, उसमें भी दृढ़ोत्तक की बहुत मात्रा होती है। देखो ये हम सिर्फ एक टाइप की कोशिका की बात कर रहे हैं, ब्रैकीस्क्लेरिट्स, इसके अलावा भी ऑस्टियोस्क्लेरिट्स भी होती है, है ना, मेरिस्टोस्क्लेरिट्स भी होती है, लेकिन हमें उतना डिटेल में नहीं जाना, हम सिर्फ कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स जो है वो आपको ध्यान रहे उसके लिए और थोड़ा सा रिलेट कर पाओ इसलिए पढ़ रहे हैं। और भी बहुत सारी कोशिकाएं दृढ़ोत्तक कोशिकाओं में मिलती है। तो ब्रैकेलिट्स क्या होती है, नाशपाती में जो किरकिर आती है हमें, जो कचर कचर आता है वो कचर कचर किसकी वजह से होता है? दृढ़ोत्तक की कोशिकाओं की वजह से होता है। लेकिन उन दृढ़ोत्तक कोशिकाओं को हमने एक स्पेशल नाम दे रखा है, वो है ब्रैकिस्क्लेरिट्स। क्या है? मांसल फलों में इनकी ग्रिट कोशिकाएं, वो जो नाशपाती के अंदर जो कोशिकाएं आ रही है ना, उनको हम क्या बोलते हैं? ग्रिट सेल्स, ठीक है, ग्रिट कोशिकाएं होती है। नाशपाती को खाते समय कड़कड़ाहट यानी ग्रिटी स्वभाव इन कोशिकाओं की उपस्थिति के कारण ही होता है। साथ ही में देखो और कहाँ देख सकते हो, अगर आपने कभी तरबूज को काटा हो और खोला हो, जब आप उसको काट रहे हो तो जहां पे भी पानी होता है ना, उस पानी में आपको ऐसे दाने दाने दिखेंगे, वो भी ग्रिट कोशिकाएं ही हैं, क्योंकि तरबूज में भी थोड़ा बहुत कचर कचर आता है, लेकिन हालांकि वो सॉफ्ट होती है, इसमें थोड़ी सी नाशपाती में ज़्यादा होती है, इसलिए हमें ज़्यादा कचर कचर सा फील होता है, ठीक है। तो ये होती हैं ब्रैकिलिट्स कोशिकाएं, जो नाशपाती या और कई फलों में मिलती है, फलों के छिलकों में मिलती है। क्या क्या है एक बार और देख लेते हैं। इसमें तीन साधारण उत्तक हमने पढ़े, फिर से हम बता देते हैं, एक मृदूतक, स्थूलकोण उत्तक और दृढ़ उत्तक। दृढ़ उत्तक की स्पेशल बात जो आपको बताई वो ध्यान में रखनी है, ठीक है, कैसी होती है, कैसी दिखती है, क्या होता है। इसमें लिग्निन, ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है कि हमें लिग्निन एक तो याद रखना है, एक जो हमें चीज़ याद रखनी है क्या काम आती है ये याद रखनी है, और तीसरी ये ब्रैकिलिट्स वाली बात याद रखनी है, ये आप कार्य में भी लिख सकते हो, ये हमारे लिए यूजफुल है भाई, अच्छा लगता है, किसी को नहीं भी लगता होगा, ठीक है। उसके बाद स्थूलकोण उत्तक की जब हमने बात की, उनके नाम से क्लियर है कि भाई इसमें क्या हुआ, स्थूलन हुआ हुआ है, मतलब जमाव हुआ हुआ है। किसका जमाव हुआ हुआ है? पैक्टिन और सेल्यूलोज का जमाव हुआ हुआ है। चाहे तो आप ये तीन प्रकार लिख सकते हैं, आपकी एन सी ई आर टी book में ये तीन प्रकार नहीं दे रखे हैं, लेकिन आपको आइडिया हो, कभी आप ऐसी वाली कोशिकाएं भी देखेंगे स्थूल में, कभी ऐसी वाली कोशिकाएं भी देखेंगे, कभी ऐसी वाली परतीय वाली भी देखेंगे। अच्छा, और कहाँ पाई जाती है ये? एक चीज़ जो आपको बता देते हैं कि स्थूल उत्तक कोशिकाएं जो होती हैं वो पत्तियां, हमने लास्ट जो लेक्चर था उसमें पत्ती की संरचना की बात की थी, हमने पत्ती बनाई थी, तो पत्ती में हमने कहा था कि ऊपर तो होती है एपिडर्मिस, नीचे बोला था हमने अधिचर्म जिसको कहते हैं, नीचे हमने बोला था कि मृदुत्तक की कुछ कोशिकाएं भी होती है, है ना। इन्हीं मृदुत्तक कोशिकाओं में जब पैक्टिन और सेल्यूलोज जमा हो जाता है कई बार, तो ये क्या बन जाएगी, ये स्थूलकोण उत्तक बन जाती है। ऐसे ये जमा हो गया इनमें पैक्टिन का, तो इनका शेप चेंज हो जाता है। अब ये मृदुत्तक कोशिकाएं नहीं रही, पैरेन्काइमेटस सेल नहीं रही, अब कौन सी कोशिकाएं बन गई, ये स्थूलकोण उत्तक। और किसकी पत्तियों में, सबकी पत्तियों में नहीं मिलती, जनरली पत्ती में अधिचर्म के नीचे जो कोशिकाएं होती हैं वो कौन सी वाली होती है, स्थूलकोण उत्तक कोशिकाएं होती है, लेकिन सारी पत्तियों में नहीं, स्पेशली द्विबीजपत्री, द्विबीजपत्री पादप की जो पत्तियां होती हैं उनमें मिलती है, एक बीजपत्री में एब्सेंट रहती है, ठीक है, नहीं भी है, मतलब ना के बराबर ही एक दो में कहीं दिख गई हो बात अलग है, वरना जनरली नहीं होती। तो ये बात आप ध्यान रख सकते हैं स्थूलकोण उत्तक के बारे में एक्स्ट्रा, क्योंकि ये आपके बुक में ये वाली चीज़ और ये वाली चीज़ भी नहीं दे रखी है। इनमें से भी एक दो चीज़ें हैं नहीं, लेकिन हम थोड़ा सा समझने के हिसाब से पढ़ते हैं। तो देखा हमने कि क्या होती है स्क्लेरेन्काइमेटस सेल्स। इसी के साथ आज का हमारा जो लेक्चर है वो यहाँ पे ख़त्म होता है, क्योंकि नेक्स्ट जो है हमें एक प्रैक्टिकल करना है जो आपकी बुक में दे रखा है। तो इंतज़ार कीजिए उस प्रैक्टिकल वीडियो का और देखेंगे कि क्या देख पाते हैं हम उसमें। तब तक के लिए बाय।